हेलो दोस्तों, आज के हम इस वीडियो में देखेंगे Class 10 के Second Terminal Exam का ऑब्जेक्टिव मॉडल पेपर, जो आपका एग्जाम 27 सितंबर को होने वाला है मैथ्स का। वो इसके लिए यह वीडियो काफ़ी ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि इसमें से अधिकतर प्रश्न आपके एग्जाम में Second Terminal Exam में पूछा जाएगा। यह मेरा 100% गारंटी है। तो ठीक है, तो इसलिए आप लोग इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। ठीक है, तो आइए हम इस वीडियो के सभी प्रश्न को एक एक करके देख लेते हैं। इसमें पहला प्रश्न है, निम्न में कौन परिमेय संख्या है। इसमें आपको बताना है कि इन चारों संख्या में से वह कौन सी संख्या है जो परिमेय संख्या है। तो परिमेय संख्या वैसी संख्या को कहते हैं जिसको p बटा q के रूप में लिखा जा सके, वैसी संख्या को कहते हैं परिमेय संख्या। और जो भी संख्या रूट के अंदर आता है तो वह होता है हमारा अपरिमेय संख्या। लेकिन कब, जब रूट के अंदर की संख्या का वर्गमूल नहीं निकलता है तब होता है वह अपरिमेय संख्या। अगर रूट के अंदर का वर्गमूल निकल जाता है तो वह होता है परिमेय संख्या। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि ऑप्शन बी दिया हुआ है हमारा दो रूट चार, तो यहाँ पर बाहर तो है दो और रूट के अंदर है चार, तो रूट के अंदर का चार का वर्गमूल कितना होता है, चार का वर्गमूल होता है दो, यानी चार का वर्गमूल निकल जा रहा है। यानी इसका करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, इसका सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि इसमें हमारा परिमेय संख्या है दो रूट चार, यानी इसका करेक्ट ऑप्शन ऑप्शन बी हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूं कि आपको यह समझ में आ गया होगा। तो आइए हम अगले प्रश्न को देखते हैं। इसमें अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस परिमेय संख्या का दशमलव निरूपण अशांत होगा। इसमें हमको बताना है कि इन चारों परिमेय संख्याओं में से वो कौन सी ऐसी परिमेय संख्या है जिसका दशमलव निरूपण होगा वह अशांत होगा। तो हम सबसे पहले समझ लेते हैं कि अशांत होने के लिए शर्त क्या होता है कोई भी परिमेय संख्या का। तो हम जानते हैं कि किसी भी परिमेय संख्या को लिखते हैं p अपॉन क्यू के रूप में, यानी नीचे वालों को कहते हैं हर और ऊपर वालों को कहते हैं अंश। यानी अगर हम हर वालों का एलसीएम, यानी नीचे वालों का अगर हम एलसीएम निकालते हैं और एलसीएम निकालने में और दो और पाँच के अलावा कोई भी संख्या आ गया, यानी नीचे वालों को अगर एलसीएम निकालते हैं और उसमें दो और पाँच के अलावा कोई भी संख्या आ गया तो वह हो जाएगा अशांत परिमेय संख्या हो जाएगा। तो आइए हम इसमें ऑप्शन में चेक करते हैं। इसमें पहला ऑप्शन दिया हुआ है सात बट्टा तीस, यानी हम क्या करेंगे, नीचे वालों का एलसीएम निकालेंगे, यानी तीस का एलसीएम निकालेंगे। तो हम तीस का एलसीएम निकालते हैं तो यह हो जाएगा दो से कटेगा, दो से कटेगा पंद्रह बार में, फिर हम पंद्रह का निकालते हैं, या तीन से कटेगा, तीन से कितने बार में आएगा, पाँच बार में आएगा। तो हम यहाँ पर देख रहे हैं कि अगर हम तीस का एलसीएम निकालते हैं तो इसमें दो आ रहा है, तीन आ रहा है और पाँच आ रहा है, यानी दो और पाँच के अलावा एक तीन आ जा रहा है। तो यह क्या हो जाएगा, यह हो जाएगा अशांत, यानी सही, इसका सही ऑप्शन क्या हो जाएगा, इसका सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन ए सात बट्टा तीस से, इसका सही ऑप्शन ऑप्शन ए हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको यह समझ में आ गया होगा। तो आइए हम अगले प्रश्न को देखते हैं। इसमें अगला प्रश्न है, यदि द्विघात बहुपद p x is equal to x square minus छः एक्स प्लस चार के शून्यकों का योगफल होगा। हमें बताना है कि यह हमारा द्विघात बहुपद दिया गया है और इसका हम योगफल निकालते हैं शून्यकों का, तो क्या होगा। तो हम जानते हैं कि किसी भी द्विघात बहुपद के अगर हम शून्यक निकालते हैं तो उसमें हम एक को मानते हैं अल्फा और एक को मानते हैं बीटा। और यहाँ पर हम बता रहे हैं कि शून्यकों का योगफल, यानी योगफल मतलब दोनों का जोड़, तो यहाँ पर हम दोनों जोड़ते हैं, यानी यह हो गया अल्फा प्लस बीटा। तो अल्फा प्लस बीटा का सूत्र क्या होता है, माइनस बी अपॉन ए। तो यहाँ पर हम मान रखते हैं बी और ए का, यहाँ पर है माइनस तो माइनस और यहाँ पर है बी। तो बी कौन होता है, जो एक्स के गुना में होता है वह होता है बी। तो बी कितना है, यहाँ पर है माइनस छः, तो यहाँ पर हम लिखते हैं माइनस छः। ये दो साइन एक साथ आ रहा है तो इसको ब्रैकेट में घेर देते हैं, अपॉन नीचे है ए। ए कौन होता है, जो एक्स स्क्वायर के गुना में होता है। तो एक्स स्क्वायर के गुना में तो कुछ दिख नहीं रहा है, यानी इसका मतलब है वन छिपा हुआ है, नीचे हो जाएगा वन। तो इसको सॉल्व करेंगे तो यह हो जाएगा माइनस माइनस प्लस हो गया छः और नीचे क्या है एक है, यानी ये टोटली क्या हो गया, नीचे एक का वैल्यू नहीं रहता है, यानी ये हो गया छः, यानी इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सी छः। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको यह समझ में आ गया होगा। तो आइए हम अगले प्रश्न को देखते हैं। इसमें अगला प्रश्न है रैखिक बहुपद ए एक्स प्लस बी का शून्यक है। हमें बताना है कि यदि हम इस बहुपद का शून्य निकालते हैं तो वह कितना होगा। तो हम जानते हैं कि किसी भी बहुपद का अगर हम शून्य निकालते हैं तो हम सबसे पहले क्या करते हैं, बहुपद को लिख देते हैं। तो हमने बहुपद को लिख दिया और उसके शून्य निकालना है, यानी शून्य के बराबर हम कर देंगे। तो यहाँ पर हमें क्या निकालना है, यहाँ पर हमें एक्स का मान निकालना है। तो एक्स का मान कैसे निकालेंगे, तो एक्स लिख देंगे और बी को इक्वल उस पर ले जाएंगे तो यह है प्लस में, तो ये हो जाएगा माइनस में। तो एक्स मान कितना हो जाएगा, एक्स मान हो जाएगा माइनस बी, और यहाँ पर ए किस चीज में है, एक्स के साथ गुना में है, बराबर उस पर जाएगा तो ये बट्टा के नीचे चला जाएगा, यानी कितना हो जाएगा इसका शून्य हो जाएगा माइनस बी अपॉन ए, यानी इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option B minus B upon A. तो उम्मीद करता हूँ कि आपको यह समझ में आ गया होगा। तो आइए हम अगले प्रश्न को देखते हैं। इसमें अगला प्रश्न है, जिस समीकरण निकाय का अद्वितीय हल होता है तो वह समीकरण निकाय कहलाता है। हमें बताना है कि जिस समीकरण निकाय का अद्वितीय हल यानी एक हल होता है, वैसी समीकरण निकाय जिसका हल एक हो तो वह समीकरण निकाय कहलाता है। तो वैसे समीकरण निकाय को हम लोग क्या कहते हैं, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी अविरोधी। इसका सही उत्तर ऑप्शन बी हो जाएगा अविरोधी। कभी कभी पूछ देता है तो समीकरण निकाय कैसा होता है, तो जिसका एक हल होता है वह समीकरण का निकाय का ग्राफ होता है प्रतिच्छेदी। आप लोग इसको भी याद कर लीजिएगा कि अद्वितीय हल का ग्राफ जो होता है वह होता है प्रतिच्छेदी। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपको यह समझ में आ गया होगा। तो आइए हम अगले प्रश्न को देखते हैं। इसमें अगला प्रश्न है, समीकरण x प्लस टू वाई बराबर नौ में यदि x बराबर पाँच हो तो y का मान होगा। यानी हमें बताना है कि यह समीकरण दिया गया है, इसमें x का मान इतना है पाँच है, तो y का मान कितना होगा। तो सबसे पहले जो समीकरण दिया गया है उसको हम लिख लेते हैं, x plus two y is equal to नौ। तो यहाँ पर दिया हुआ है x बराबर पाँच, यानी x की जगह पर लिखेंगे पाँच और y के मान निकालना है तो y की जगह पर कुछ नहीं लिखेंगे। तो यहाँ पर प्लस है, वह यहाँ पर है टू वाई, तो two y is equal to इधर है नाइन तो नाइन, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा two y is equal to five को उस पर ले जाते हैं तो यह फाइव है प्लस में उस पर जाएगा तो यह हो जाएगा माइनस में फाइव है। तो इसको आगे सॉल्व करेंगे तो यह हो जाएगा two y is equal to, इसको माइनस करेंगे तो यह हो जाएगा नाइन में से फाइव को माइनस करेंगे तो यह हो जाएगा चार। तो यहाँ y के मान कितना हो जाएगा, y is equal to बराबर इक्वल किस पर है चार है, तो लिख देते हैं चार है। और यहाँ पर देख रहे हैं कि यह जो दो दिया गया है वो y के साथ गुना में है, तो यह चला जाएगा बाटा के नीचे। तो इसको कट करेंगे तो यह हो जाएगा दो दूनी चार, यानी y is equal कितना हो गया दो हो गया, यानी इसका सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन ए दो। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको यह समझ में आ गया होगा।
तो इसी तरह के वीडियो को देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी प्रेस करें। तो आइए हम अगले प्रश्न को देखते हैं। इसमें अगला प्रश्न है A x square plus B x plus C बराबर जीरो के मूल समान होंगे। हमें बताना है कि यह हमारा द्विघात समीकरण दिया गया है, इसके मूल समान होंगे, कब मूल समान होंगे? तो हम जानते हैं कि किसी भी द्विघात समीकरण के मूल कब समान होते हैं, जब d का मान कितना होता है, जीरो होता है। D कहने का मतलब है यानी विवेक कर या विवेचक। D को क्या कहते हैं, विविध कर कहते हैं या विवेचक कहते हैं, दोनों में से आप किसी को कह सकते हैं। तो हम जानते हैं कि d का सूत्र क्या होता है, d का सूत्र होता है b square minus four A C और इधर है बराबर जीरो तो बराबर जीरो। तो यहाँ पर हम b का मान निकालना है तो b कितना हो जाएगा, b square is equal to four A C को उस पर ले जाएंगे तो यह है माइनस में, तो उधर आएगा तो यह हो जाएगा प्लस में, यानी फोर ए सी। यानी इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, यह हो गया b square is equal to four A C हो गया। यानी इसका सही उत्तर हो जाएगा option A, B square is equal to four A C. तो उम्मीद करता हूँ कि आपको यह क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। तो आइए हम अगले प्रश्न को देखते हैं। इसमें अगला प्रश्न है द्विघात समीकरण जिनके मूल पाँच और माइनस दो है होंगे। यानी हमें बताना है कि द्विघात समीकरण का दो मूल दिया गया है, एक पाँच है और एक मूल है माइनस दो, तो वह द्विघात समीकरण क्या होगा उसी को हमें बताना है। तो हम जानते हैं कि द्विघात समीकरण का जो मूल निकलता है उसको हम एक को मानते हैं अल्फा, यानी अल्फा का मान दिया हुआ है पाँच है, और एक को मानते हैं बीटा, यानी बीटा का मान कितना दिया है, यह दिया है माइनस दो। और हम जानते हैं कि द्विघात समीकरण निकालने के लिए हमारा सूत्र क्या होता है, वह सूत्र होता है x square minus a alpha plus a beta into x plus alpha into beta. आप लोग इसको याद कर लीजिएगा, यह हमारा द्विघात समीकरण निकालने का सूत्र है, या द्विघात बहुपद भी कह सकते हैं। और यहाँ पर समीकरण कहा है तो इक्वल टू जीरो लिख देंगे, और बहुपद कहेगा तो जीरो नहीं लिखेंगे। तो यहाँ पर मान रखते हैं, यहाँ पर एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर लिख देते हैं, माइनस है तो माइनस, यहाँ पर bracket alpha plus beta, alpha का मान कितना है पाँच है, और प्लस यहाँ पर है बीटा, बीटा का मान कितना है माइनस दो है। दो चिन्ह एक साथ आ रहा है तो इसको भी ब्रैकेट में बंद कर देंगे, और ये हमारा ब्रैकेट है, उसके बाद है एक्स तो एक्स लिख देंगे। अब प्लस यहाँ पर है अल्फा, अल्फा का मान कितना है, अल्फा का मान है पाँच, तो पाँच बीच में छिपा हुआ है गुना, और यहाँ पर है बीटा, बीटा का मान कितना है माइनस दो है, तो यहाँ पर भी दो चिन्ह एक साथ आ रहा है तो इसको भी ब्रैकेट में बंद कर देंगे। तो इसको सॉल्व करेंगे तो यह हो जाएगा एक्स स्क्वायर, और यहाँ पर इसको सॉल्व करेंगे तो यह है माइनस तो माइनस लिख देते हैं, और यहाँ पर है ब्रैकेट तो ब्रैकेट, और यहाँ पर है फाइव है, और यह दोनों चिन्ह एक साथ आ रहा है यानी प्लस है और यह माइनस है, प्लस माइनस माइनस दो हो गया, यहाँ ब्रैकेट बंद और एक्स दिया गया है, और यहाँ पर है दोनों गुना करने के लिए बोल रहा है तो गुना करेंगे तो यह हो जाएगा पाँच दूनी दस है, और चिन्ह में गुना करते हैं तो यह हो जाएगा प्लस माइनस माइनस दस। तो इसको आगे एक बार और सॉल्व करते हैं तो यह हो जाएगा एक्स स्क्वायर, तो यह हो जाएगा एक्स स्क्वायर, यहाँ पर है माइनस तो माइनस, और यहाँ पर पाँच में से दो को माइनस करेंगे तो यह हो जाएगा तीन, और यहाँ पर एक्स तो एक्स लिख देते हैं, और इधर क्या है माइनस दस है तो माइनस दस लिख देंगे, यानी यह हो गया हमारा द्विघात समीकरण।
यानी यह हो गया x square minus three x minus दस, यानी इसका सही उत्तर हो जाएगा option A x square minus three x minus दस। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको यह क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। तो आइए हम अगले प्रश्न को देखते हैं। इसमें अगला प्रश्न है समांतर श्रेणी जीरो पॉइंट छः, वन पॉइंट दो, दो पॉइंट आठ, तीन पॉइंट नौ का सार्वंतर होगा। यानी हमें बताना है कि यह हमारा एपी का सीरीज दिया गया है, उसका हमें बताना है कि सार्वंतर क्या होगा। तो सार्वंतर को लिखते हैं हम डी से। तो डी हम कैसे ज्ञात करते हैं, डी को ज्ञात करने के लिए दूसरा पद लिखते हैं माइनस ए पहला पद, ए टू हो गया दूसरा पद, ए वन हो गया पहला पद, यानी दूसरे पद में से पहले पद घटा देंगे तो हमारा डी का मान निकल जाएगा, डी यानी सार्वंतर निकल जाएगा। तो ए टू मतलब दूसरा पद, जो दो नंबर पर आता है वह होता है दूसरा पद। यह आया हुआ है पहला नंबर पर और यह आया है दूसरा नंबर पर। दूसरा नंबर कितना है, वन पॉइंट सात है, तो वन पॉइंट सात माइनस यहाँ पर ए वन, ए वन मतलब पहला पद, पहले नंबर पर कौन आया है, पहले नंबर पर आया है जीरो पॉइंट छः, तो जीरो पॉइंट छः, तो इसको माइनस करेंगे तो यहाँ पर है वन पॉइंट सात है और यहाँ पर जीरो पॉइंट छः, इसको माइनस करना है। तो इसको माइनस कैसे करेंगे, यानी सात में से छः को माइनस करेंगे तो ये हो जाएगा वन है और पॉइंट के सामने पॉइंट और वन में से जीरो को माइनस करेंगे तो वन, यानी यह कितना हो गया वन पॉइंट वन हो गया। डी यानी सार्वंतर का मान हो गया वन पॉइंट वन, यानी इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी वन पॉइंट वन। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये समझ में आ गया होगा। तो आइए हम अगले प्रश्न को देखते हैं। इसमें अगला प्रश्न है अनुक्रम A N equal to two N plus three के प्रथम चार पद हैं। हमें बताना है कि यह हमारा एपी का समान पद दिया गया है, इसके प्रथम चार पद क्या होंगे। तो सबसे पहले जो समान पद दिया गया है उसको लिख लेते हैं। यहाँ पर A N is equal to two N plus three दिया गया है और हमें निकालना है कि चार पद, यानी पहला पद निकालना है, दूसरा पद निकालना है, तीसरा पद भी निकालना है, चौथा पद भी निकालना है। तो पहले पद को निकालने के लिए क्या करेंगे, पहला पद यानी पहले पद को लिखते हैं ए वन, ए के जगह पर ए तो है, यानी एन जगह क्या लिख देंगे, पहले ए रख देंगे, यानी एन की जगह पहले एक रखेंगे तो इधर कितना हो जाएगा टू गुने एन की जगह पर वन प्लस थ्री। तो इसको सॉल्व करेंगे, यानी दो में एक से गुना करेंगे तो दो और तीन को जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा पाँच, यानी पहला पद हो गया पाँच। उसी तरह हम दूसरा पद निकालेंगे तो दूसरे पद निकालने के लिए एन की जगह क्या लिखेंगे, टू लिखेंगे। इसको सॉल्व करेंगे, यानी इधर है टू तो टू लेते हैं और एन के जगह पर कितना लिखेंगे, दो लिखेंगे आप प्लस तीन, तो फिर इसको गुना करेंगे यानी सॉल्व करेंगे तो यह हो जाएगा दो दूनी चार और यहाँ पर तीन प्लस में, यानी चार तीन कितना हो जाएगा सात हो जाएगा, यानी पहला पद हो गया पाँच और दूसरा पद हो गया सात। तो इसी तरह हम निकाल देंगे दो और पद, तो हमारा क्या उत्तर हो जाएगा, इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी मिल जाएगा, इसका सही उत्तर ऑप्शन बी हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको यह क्वेश्चन समझ में आ गया होगा फ्रेंड। फ्रेंड
ठीक है, तो फ्रेंड आइए हम इसके अगले प्रश्न को देखते हैं। इसमें हमारा अगला प्रश्न है।
पाई एक है, बताना है कि पाई कौन सी संख्या है। तो आप लोग इसको याद रख लीजिएगा कि पाई जो होता है वह होता है अपरिमेय संख्या, यानी इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी अपरिमेय संख्या। ठीक है, तो आइए हम इसके अगले प्रश्न को देखते हैं। इसमें अगला प्रश्न है, यदि f x equal to two x square plus छः एक्स माइनस छः का शून्य पी कॉमा क्यू है तो हमें बताना है कि यह हमारा द्विघात बहुपद दिया गया है और इसका शून्य दिया है, एक पी और एक क्यू दिया है, तो हमें बताना है कि इन चारों ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन सही है। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि प्रत्येक ऑप्शन में क्या क्या निकाला गया है और एक निकाला गया है पी प्लस ए क्यू और क्या निकाला गया है और निकाला गया है पी इंटू क्यू, हर एक ऑप्शन में यही दोनों निकाला गया है, ठीक है। तो पी प्लस क्यू क्या हुआ, पी और क्यू हमारा क्या है, शून्यक है और बीच में है प्लस, प्लस मतलब योगफल, यानी ये दोनों मिलकर क्या हो गया, यह हो गया शून्यकों का योगफल। तो शून्यकों का योगफल का सूत्र क्या होता है, माइनस बी अपॉन ए। तो यहाँ पर हम मान रखते हैं is equal to, यहाँ पर है माइनस तो माइनस ए, और बी का मान, बी कौन होता है, जो एक्स के गुना में होता है वह होता है बी का मान। बी कितना है, एक्स के गुना में है छः, यानी बी का मान है छः अपॉन ए, नीचे है ए। ए कौन होता है, ए होता है हमारा एक्स स्क्वायर के जो गुना में होता है वह होता है, एक्स स्क्वायर के गुना में है, यहाँ पर है एक्स स्क्वायर के गुना में है दो, यानी ए का मान है दो, तो इसको कट करेंगे तो यह हो जाएगा दो तिहाई छः, यानी कि पी प्लस क्यू का मान हो गया माइनस तीन। उसी तरह हम निकालेंगे यहाँ पर पी इंटू क्यू, तो पी और क्यू है हमारा शून्य और बीच में है गुना, गुना मतलब गुणनफल, यानी यह हो गया शून्यकों का गुणनफल। शून्यकों का गुणनफल क्या सूत्र क्या होता है, सी अपॉन ए होता है। आप लोग इसको याद करते हैं अल्फा गुने बीटा, इसको आप लोग याद करते हैं अल्फा प्लस बीटा, दोनों बात वही हुआ क्योंकि यहाँ पर शून्य दिया गया है, पी प्लस क्यू दिया गया है, इसलिए हम इसको इस तरह से लिख रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर is equal to, यहाँ पर सी, सी कौन होता है, जो बिना एक्स वाला होता है, यानी बिना चर वाला होता है वह होता है सी का मान। तो बिना चर वाला कौन है, यहाँ पर है माइनस छः, तो यहाँ पर लिखते हैं माइनस छः अपॉन ए, ए कौन होता है, एक्स स्क्वायर के गुना वाला, एक्स स्क्वायर गुना में है दो, तो यहाँ पर दो लिख देते हैं। यदि हम इसको कट करेंगे तो यह हो जाएगा तीन, यानी यह कितना आ गया, माइनस तीन आ गया। यहाँ पर हम देख रहे हैं कि पी प्लस क्यू और पी इंटू क्यू कितना है, दोनों का मान बराबर है, यानी कि इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए हो जाएगा, पी प्लस क्यू बराबर पी इंटू क्यू। इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन ए। उम्मीद करता हूँ कि आपको यह समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो आइए हम इसके अगले प्रश्न को देखते हैं। इसमें अगला प्रश्न है बिंदु दो कमा एक पड़ता है रेखा, यानी यहाँ पर चारों ऑप्शन में रेखा का समीकरण दिया गया है और हमें बताना है कि ये जो बिंदु दिया गया है दो कमा एक वह किस रेखा के समीकरण में पड़ता है, ठीक है। यहाँ पर लिखा है दो कमा एक, यानी यह निर्देशांक दिया गया है, यानी निर्देशांक में पहला होता है किसका मान, एक्स का मान होता है, यानी एक्स मान कितना है दो है, और एक किसका मान है, वाई का मान होता है। जो पहले आता है एक्स का मान, जो बाद में आता है वह वाई का मान होता है। तो इसको हम लोग कैसे ज्ञात करेंगे, इसको ज्ञात करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर एक्स और वाई का मान हर एक ऑप्शन में रखते हैं और बराबर इस बार और बराबर उस पर अगर बराबर आ गया यानी कि समीकरण संतुष्ट हो गया तो वही हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो हम सबसे पहले पहले समीकरण में रखते हैं, पहला समीकरण है टू एक्स है plus five y is equal to तेरह दिया गया है पहला समीकरण है। इसमें हम एक्स और वाई का मान रखते हैं, यानी टू इंटू एक्स का मान है दो तो लिखते हैं दो प्लस है पाँच इंटू वाई, वाई का मान कितना है वन है, is equal to है तेरह, तो तेरह लिख देते हैं। तो यह हो जाएगा दो दूनी चार है, आप प्लस यह हो जाएगा पाँच एकम पाँच हो जाएगा, is equal to हो गया तेरह। तो इसको इन दोनों को जोड़ेंगे तो यह हो जाएगा नौ is equal to तेरह, यानी यानी कि यह दोनों बराबर नहीं है, यानी कि यह हमारा ऑप्शन सही नहीं है क्योंकि यह समीकरण तो संतुष्ट नहीं हुआ। और उसी तरह अगर हम बी को भी चेक करेंगे तो यह भी समीकरण संतुष्ट नहीं होगा, सी को भी चेक करेंगे तो यह भी नहीं होगा। इसी तरह अगर हम डी का ऑप्शन चेक करते हैं तो यानी यह हमारा संतुष्ट हो जाएगा, यानी इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी। ठीक है, तो आइए हम इसके अगले प्रश्न को देखते हैं। इसमें अगला प्रश्न है समीकरण थ्री एक्स स्क्वायर माइनस अड़तालीस बराबर जीरो के मूल होंगे। बताना है कि यह हमारा द्विघात समीकरण दिया गया है, इसका मूल क्या होगा। यहाँ पर समीकरण दिया हुआ है थ्री एक्स स्क्वायर माइनस अड़तालीस इज इक्वल टू जीरो. इसको हम यहाँ पर एक्स का मान निकालते हैं, इसको कैसे ज्ञात करेंगे, थ्री एक्स स्क्वायर है यहाँ पर अड़तालीस है माइनस में बराबर का उस पर ले जाएंगे तो यह है माइनस में, तो यह किस चीज़ में हो जाएगा, यह हो जाएगा प्लस में। और यहाँ पर देख रहे हैं कि जो तीन है वह एक्स स्क्वायर किस चीज़ में है, गुना में है, यानी यह जब तीन बराबर उस पर जाएगा तो कहाँ चला जाएगा, डिवाइड में, यानी कि बटा के नीचे चला जाएगा। यानी कि तो अब हम इसको कट करते हैं तो यह हो जाएगा सोलह तिहाई अड़तालीस है, यानी कि यहाँ पर एक्स स्क्वायर का मान कितना आ गया, सोलह आ गया। यहाँ पर हमें निकालना है एक्स का मान, यानी कि एक्स का मान कैसे निकालेंगे, एक्स स्क्वायर बराबर उस पर जाता है तो रूट हो जाता है, यानी यह हो जाएगा रूट सोलह। और हम जानते हैं कि सोलह किसका वर्गमूल होता है, सोलह वर्गमूल होता है चार का, और जो भी संख्या रूट से बाहर निकलता है वह निकलता है एक प्लस में और एक माइनस में, यानी कि इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएगा, प्लस माइनस चार। ठीक है, तो उम्मीद करता हूं कि आपको यह समझ में आ गया होगा। ठीक है, तो आइए हम इसके अगले प्रश्न को देखते हैं। इसमें अगला प्रश्न है, यदि किसी समांतर श्रेणी का एनवा पद ए एन प्लस बी है तो उसका पदांतर होगा। हमें बताना है कि यदि किसी समांतर श्रेणी का एनवा पद है यह हमारा दे दिया है ए एन प्लस बी, तो हमें बताना है कि पदांतर क्या होगा। तो किसी भी समांतर श्रेणी के एनवा पद कैसे लिखते हैं, एनवा पद लिखने के लिए लिखते हैं हम A N is equal to, यानी यह हो गया हमारा एनवा पद है, एनवा पद का मान दे दिया है ए एन प्लस बी, यानी यह हमारा दिया हुआ है और हमें निकालना है पदांतर। पदांतर को ही हम लोग क्या कहते हैं, सार्वअंतर कहते हैं। सार्वअंतर को लिखते हैं डी से, तो डी कैसे ज्ञात करते हैं, यानी दूसरे पद में से क्या करते हैं, पहले पद को घटा लेते हैं, पहले पद यानी कि ए वन, दूसरे पद यानी कि ए टू। तो हम पहले निकालते हैं ए वन, तो ए वन कैसे निकालेंगे, यहाँ पर ए, तो यहाँ पर लिखते हैं ए, और वन निकालने के लिए यानी ए वन निकालने के लिए क्या करेंगे, एन जब क्या लिखेंगे, ए रखेंगे, तो हमारा निकल जाएगा A one is equal to यहाँ पर ए तो ए और यह एन का मान रखेंगे वन और प्लस बी, यानी कि एक में ए से गुना करेंगे तो यह हो जाएगा ए और यहाँ पर प्लस बी तो प्लस बी हो गया, यानी कि ए वन का मान हो गया ए प्लस बी। उसी तरह हम निकालते हैं ए टू, ए टू मतलब एक जगह क्या लिखेंगे, टू लिखेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर हो जाएगा, यहाँ पर लिख देंगे एक जगह पर टू, यानी यह हो गया ए इंटू टू और प्लस बी, बी हो जाएगा तो यहाँ बी लिख देंगे। तो इन दोनों गुना करेंगे, यानी टू में एक से गुना करेंगे तो टू ए और प्लस यहाँ पर बी तो बी लिख देते हैं। ठीक है, और उसके बाद क्या करेंगे, डी को निकालने के लिए दूसरे पद में से पहले पद को माइनस कर देंगे, तो दूसरा पद यह हमारा है तो लिख देते हैं two A plus A B, इसको माइनस करेंगे पहले पद में, पहला पद कितना है ए प्लस बी है, तो यहाँ पर हम ए प्लस बी लिख देते हैं। यह एक पद से ज़्यादा है तो इसको ब्रैकेट में कर देते हैं। ठीक है, तो इसको आगे सॉल्व करेंगे तो यह हो जाएगा टू ए, यहाँ पर है प्लस बी और यहाँ पर ब्रैकेट का मतलब होता है गुना, यानी माइनस में गुना करेंगे तो यह माइनस में ए से गुना करेंगे तो यह हो जाएगा माइनस ए उसी तरह यह हो जाएगा माइनस प्लस माइनस और यहाँ पर क्या हो जाएगा बी हो जाएगा। यहाँ पर देख रहे हैं कि यह बी प्लस में है और यह बी माइनस में है, यानी यह दोनों घट जाएगा तो यह हो जाएगा जीरो, यानी यह कट जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर दो ए प्लस में है और यहाँ पर ए माइनस में, यानी इन दोनों को माइनस करेंगे तो यहाँ पर दो ए में से ए माइनस हो जाएगा, कितना हो जाएगा ए हो जाएगा, यानी कि पदांतर का मान कितना आ गया ए आ गया, यानी इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको यह समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो आइए हम इसके अगले प्रश्न को देखते हैं। इसमें अगला प्रश्न है बिंदु माइनस तीन कॉमा चार में भुज का मान होगा। हमें बताना है कि यह जो बिंदु दिया गया है इसमें भुज का मान क्या है। तो यहाँ पर जो हम जानते हैं कि यह जो दिया गया है वह हमारा निर्देशांक दिया गया है और निर्देशांक में जो पहले आता है वह होता है एक्स का मान होता है, यानी एक्स का मान है माइनस तीन, और दूसरे पर आता है वह होता है वाई का मान, यानी वाई का मान कितना है चार दिया गया है। जो एक्स का मान होता है वह होता है भुज का मान है और जो वाई का मान होता है वह होता है कोटि का मान, ठीक है। तो आप लोग कोटि भी समझ जाइएगा कि कोटि कहेगा तो कितना होगा, तो भुज कहेगा तो कितना होगा। तो इस क्वेश्चन में बोल रहा है भुज का मान, यानी भुज का मान कितना है माइनस तीन है, क्योंकि भुज का मान कौन होता है जो एक साला होता है वह होता है भुज का मान है, और एक का मान कितना है माइनस तीन, यानी इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी माइनस तीन, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको यह समझ में आ गया होगा। तो आइए हम इसी के साथ अगले प्रश्न को देखते हैं। इसमें अगला प्रश्न है दो समबाहु त्रिभुजों के क्षेत्रफलों का अनुपात है नौ अनुपात चार है तो उनकी भुजाओं का अनुपात होगा, यानी यह जो दिया गया है नौ अनुपात है, जो चार दिया गया है वह दिया गया है क्षेत्रफलों का अनुपात दिया गया है और हमें निकालना है भुजाओं का अनुपात। तो आप लोग याद रख लीजिएगा कि जब ऐसा क्वेश्चन आएगा, यानी कि जब भुजाओं का अनुपात पूछेगा निकालने के लिए, तो आप लोग क्या कीजिएगा इसका रूट निकाल दीजिएगा, यानी कि नौ का भी रूट निकाल दीजिएगा और चार का भी वर्गमूल यानी रूट निकाल दीजिएगा, ठीक है। तो नौ का रूट कितना होता है तीन होता है, यहाँ पर अनुपात तो अनुपात है, और चार का रूट कितना होता है यानी वर्गमूल कितना होता है दो होता है, यानी कि भुजाओं का अनुपात कितना हो गया तीन अनुपात दो हो गया, यानी इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी तीन अनुपात दो। इसी तरह आप लोग यह भी याद रख लीजिएगा कि अगर क्षेत्रफल कहेगा निकालने के लिए तो आप लोग क्या कीजिएगा भुजाओं का स्क्वायर कर दीजिएगा, ठीक है। तो उससे हमारा क्षेत्रफल का अनुपात निकल जाएगा। अगर भुजा दिया रहेगा तो आप लोग स्क्वायर कर दीजिएगा, अगर क्षेत्रफल दिया रहेगा तो आप लोग क्या कीजिएगा उसका वर्गमूल निकाल दीजिएगा, ठीक है। तो आइए हम इसी के साथ अगले प्रश्न को देखते हैं। इसमें अगला प्रश्न है यदि टेन ए प्लस बी बराबर रूट थ्री और टेन ए बराबर वन पर रूट थ्री तब टेन बी का मान होगा। हमें बताना है कि यह हमारा दिया गया है टेन ए प्लस बी बराबर रूट थ्री दिया गया है और यहाँ पर यह भी दिया गया है कि टेन ए बराबर वन पर रूट थ्री, तब हमें बताना है कि टेन बी का मान क्या होगा। तो यहाँ से हम पहले इसको सॉल्व करते हैं। यहाँ पर है टेन ए प्लस बी, तो हम लिखते हैं टेन ए प्लस बी, उसके बाद क्या है, उसके बाद है इज इक्वल टू, तो लिख देते हैं इक्वल टू, यहाँ पर है रूट थ्री, तो रूट थ्री किसका मान होता है, यहाँ पर है टेन का मान, तो टेन ए के रूप में लिखेंगे, तो रूट थ्री टेन कितना का मान होता है, यह होता है टेन साठ डिग्री का मान होता है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा टेन से टेन कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ पर हो जाएगा A plus B is equal to हो जाएगा कितना साठ हो जाएगा, ठीक है। उसी तरह इसको सॉल्व करेंगे, यहाँ पर है tan A is equal to, तो यहाँ पर हम लिखते हैं tan A is equal to, यहाँ पर है वन अपॉन रूट थ्री, तो यहाँ पर भी हम देखेंगे कि टेन कितना का मान होता है वन अपॉन रूट थ्री, क्योंकि पहले टेन है इसलिए हम टेन के रूप में देखेंगे कि वन अपॉन रूट थ्री कितना का मान होता है। तो कितना का मान होता है, यह होता है टेन तीस डिग्री का मान होता है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, टेन से टेन कट जाएगा, यानी यह हो जाएगा ए इज इक्वल टू कितना हो गया, तीस हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर हमें ए का मान निकल गया, ए का मान कितना हो गया, तीस हो गया ए का मान। तो यहाँ पर अगर हम बी का मान निकालते हैं, ए के जगह पर कितना रख के, तीस रख के, तो यह क्या हो जाएगा तीस है, यहाँ पर है प्लस तो प्लस है, और उधर कितना है साठ है, तो लिखते हैं साठ है। इस समीकरण रख के हमें ए का मान निकालते हैं, तो बी का मान कितना हो जाएगा, बी इक्वल टू हो जाएगा साठ माइनस यह प्लस में उस पर जाएगा तो ये जाएगा माइनस में तीस, ठीक है। तो बी का मान कितना हो गया, बी इक्वल टू हो गया साठ में तीस माइनस होगा तो ये हो जाएगा तीस से, ठीक है। तो यहाँ पर हो गया बी इक्वल टू तीस डिग्री हो गया। तो हम निकाल देंगे टेन बी, एंड टेन का टेन लिख देंगे और बी की जब कितना लिखेंगे, बी के जब लिख देंगे तीस डिग्री, यानी कि हमें बताना है कि टेन तीस डिग्री का मान क्या होगा। तो टेन तीस डिग्री का मान क्या होता है, वह होता है वन अपॉन रूट थ्री, यानी इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको यह समझ में आ गया होगा। तो आइए हम इसी के साथ अगले प्रश्न को देखते हैं। इसमें अगला प्रश्न, यदि बहुपद x square minus four x minus एक के मूलों का योगफल होगा, हमें बताना है कि यह द्विघात बहुपद दिया गया है, इसके मूलों का योगफल क्या होगा। तो हम मूल को लिखते हैं अल्फा और एक को लिखते हैं बीटा, ठीक है। द्विघात समीकरण है तो दो मूल होगा, एक होता है अल्फा और एक होता है बीटा। यहाँ पर बोल रहा है योगफल, योगफल मतलब प्लस, यानी हमें निकालना है कि अल्फा प्लस बीटा का मान क्या होगा। तो हम जानते हैं कि अल्फा प्लस बीटा का सूत्र क्या होता है, माइनस बी अपॉन ए होता है। तो यहाँ पर हम पुट करते हैं, यहाँ पर माइनस तो माइनस है, यहाँ पर हम बी का मान रखते हैं। तो बी का मान कौन होता है, जो एक्स के गुना में होता है वह होता है बी का मान, यानी कि एक्स के गुना में कितना है, माइनस चार है। तो यहाँ पर हम लिखते हैं माइनस चार है, यहाँ पर दो चिन्ह एक साथ आ रहे थे इसलिए ब्रैकेट में घेर देंगे, अपॉन है यहाँ पर ए का मान, ए का मान कितना है, ए का मान होता है एक्स स्क्वायर का जो गुना में है उसका होता है ए का मान। तो एक्स स्क्वायर गुना में कुछ भी नहीं दिख रहा है, यानी इसका मतलब है कि वन छिपा हुआ है, यानी ए का मान कितना है, वन है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, माइनस माइनस हो जाएगा प्लस है, चार हो जाएगा, और नीचे एक का तो वैल्यू नहीं रहता, यानी इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको यह क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो आइए हम इसके अगले प्रश्न को देखते हैं। इसमें अगला प्रश्न है, पी के किस मान के लिए समीकरण युग में five x plus p y plus सात बराबर जीरो तथा x plus two y minus three बराबर जीरो का कोई हल नहीं होगा। यहाँ पर दो समीकरण युग में दिया गया है, एक यह दिया गया है और एक यह दिया गया है। तो हमें बताना है कि पी के किस मान के लिए इस समीकरण का कोई हल नहीं होगा। तो कोई हल किसका नहीं होता है, समांतर रेखा जो होता है उसका कोई हल नहीं होता है। तो समांतर रेखा का कंडीशन क्या होता है, वह होता है A one A upon A two is equal to होता है क्या, B one upon B two, और नॉट इक्वल टू होता है कितना, C one upon C two. तो ये तभी आता है हमारा समांतर, तभी होता है हमारा कोई हल नहीं। तो यहाँ पर हमें मान रखते हैं A one A two B one B two का।
तो ए वन मतलब ए का मान कौन होता है, जो एक्स के गुना में रहता है वह होता है ए का मान, ठीक है। तो ए वन का मान कितना है, यहाँ पर पाँच है तो लिखते हैं पाँच A upon A two, A two मतलब दूसरे समीकरण में ए का मान, दूसरे समीकरण में ए का मान कितना है, यहाँ पर एक्स, एक्स के गुना में कितना है वन है, तो ए वन लिख देंगे इज इक्वल टू इधर है B one, B one one मतलब पहले समीकरण में बी का मान, बी के मान कितना है यहाँ पर पी है तो यहाँ पर लिखते हैं पी अपॉन यहाँ पर है बी टू, बी टू मतलब दूसरे समीकरण में बी का मान, तो बी का मान कितना है दो है तो यहाँ पर दो लिख देते हैं। तो यहाँ पर क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं यानी पी को वन से गुना करते हैं तो ये हो जाएगा P equal to P one equal to P one है, यहाँ पर पाँच को दो से गुना करें तो ये हो जाएगा पाँच दूनी दस, यानी इसका सही उत्तर क्या आ जाएगा ऑप्शन डी हो जाएगा, ठीक है दस। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको यह भी क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो अगर आप अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक भी करें, ठीक है। तो फिर हम एक और नए वीडियो में मिलते हैं। तो thanks for watching this video.